हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज के इस वीडियो में हम देखेंगे नकदी रहित भारत। नकदी रहित भारत इस टॉपिक पे हम निबंध लेखन देखेंगे, जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में Cashless India. तो इस निबंध को 250 वर्ड्स में किस तरीके से लिखा जाए ये हम देखेंगे दोस्तों। और जो हमने इसमें ऐसे लिया है, निबंध जो लिया है वो एग्जैक्ट 250 वर्ड्स में है। तो आप चाहें तो स्लाइड्स को पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं, HINDI में है ये ऐसे। तो आइए दोस्तों हमारे कंटेंट की तरफ हम बढ़ते हैं। तो दोस्तों इसका हम जो इंट्रोडक्शन लिखेंगे वो किस तरीके से हमको फ्रेम करना है ध्यान से देखें, इसको आप नोट डाउन भी कर लें साथ ही साथ। नकदी रहित भारत की संकल्पना अभी हाल ही में प्रकाश में आई है और इसका श्रेय सही मायनों में केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में किए गए 500 और 1000 के मुद्रा के विमुद्रीकरण को जाता है। शुरू शुरू में तो लोगों को पुरानी मुद्रा को नई मुद्रा में बदलने में एवं अपने ही खातों में पैसे निकालने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और यही वजह है कि सरकार के इस कदम की घोर आलोचना भी हुई। देखिए दोस्तों, जब तक आपको किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं पड़ेगी तब तक आप उस चीज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम कई लोगों के पास डेबिट कार्ड भी था और कई सारी सुविधाएँ मार्केट में हैं अभी अवेलेबल, जैसे पेटीएम है, कई सारे तरीके के इस तरीके के वॉलेट्स हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं, परंतु नहीं करे जा रहे थे जब तक कि हमको ऐसी सिचुएशन में डाला नहीं गया। जब लोगों के पास कैश नहीं बचा तो लोगों ने उन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करा और सब उनके उन चीज़ों के प्रति जागरूक हुए। तो अगर देश CASHLESS India की तरफ अगर बढ़ रहा है तो इसमें डिमोनेटाइजेशन या जिसको हम विमुद्रीकरण कहते हैं उसका बहुत ज़्यादा महत्व है उसका। तो ये चीज़ हमने इंट्रोडक्शन में ही इंक्लूड कर दी है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमको बॉडी किस तरीके से फ्रेम करनी है इसकी हम देख लेते हैं। सरकार के आलोचकों के अनुसार बिना किसी पर्याप्त व्यवस्था के इतना बड़ा कदम अचानक उठाना ठीक नहीं था। उनके अनुसार ऐसा कदम उठाने से पहले ही सारे इंतजाम कर लेने चाहिए थे। आलोचकों का कहना है, है कि भारत में ऑनलाइन लेन देन कतई सुरक्षित नहीं है और ऑनलाइन माध्यम से धोखाधड़ी की घटनाएँ आम है और इसलिए पर्याप्त सुरक्षा उपायों को अपनाए जाने की आवश्यकता है। आलोचकों ने इस पूरे प्रकरण की बेहद डरावनी तस्वीर पेश की है और यह तर्क भी दिया कि बाजार में आवश्यक नकदी प्रवाह की अनुपलब्धता के कारण कई लोगों की मौत हो गई और कई लोगों की नौकरी चली गई। तो जिस तरीके से जो फेक न्यूज़ थी, गलत बातें जो बताई जा रही थी, तो ये सारी बातें हमने इंक्लूड करें कि प्रेजेंट सिनेरियो क्या है। Cashless India अगर हम बढ़ रहे हैं, हमने डिमोनेटाइजेशन विमुद्रीकरण कर दिया है, तो जो हमारा प्रेजेंट सिनेरियो तो उस पर ये ऐसे है, ये ऐसे CASHLESS India पे है, नकदी रहित भारत पे है, कैशलेस इकोनॉमी पे नहीं है, कैशलेस कंट्रीज पे नहीं है, वो एक अलग टॉपिक होता है। नकदी रहित भारत पे हम ऐसे अगर लिखेंगे तो किस तरीके से हम ऐसे फ्रेम करेंगे, क्या क्या बातें हमको इंक्लूड करनी है, वो महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो दोस्तों आगे हम देखते हैं कि इनमें कौन कौन से पॉइंट्स ऐड करे जाते हैं। हालांकि सभी पुराने 500 और 1000 के नोटों रुपए की मुद्रा के विमुद्रीकरण के बाद देश में डिजिटल माध्यम द्वारा नकदी लेन देन में भारी उछाल देखा गया। क्रेडिट, डेबिट कार्ड और मोबाइल फोन अनुप्रयोगों के एकीकृत भुगतान interface, UPI, Bhim, Bharat interface for money app, Aadhaar सक्षम भुगतान प्रणाली, AIPS या ई पर्स के तहत विभिन्न अनुप्रयोगों के द्वारा नकदी रहित भारत, कैशलेस भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में अपेक्षित प्रगति दर्ज की गई। तो ये हमने जो अभी सिनेरियो चल रहा है कि अब देखो जो हम इस चीज़ को ध्यान दें कि किस तरीके से लोगों ने इसका विरोध भी करा और किस तरीके से इसका पॉजिटिव वे में भी यूज़ हुआ है और किस तरीके से यूज़ हो सकता है, क्या-क्या ऑप्शंस हैं, ये सारी चीज़ें हम बताएं कि Cashless India की तरफ अगर हम बढ़ रहे हैं तो क्या-क्या ऑप्शंस हैं, किस तरीके से नकदी रहित भारत की तरफ बढ़ा आगे अग्रसर हुआ जा सकता है। तो इस, ये पॉइंट्स हमने यहाँ पे इंक्लूड कर दिए हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हमारे निष्कर्ष की तरफ। तो दोस्तों इस निबंध का जो निष्कर्ष है, कंक्लूजन जिसको हम बोलते हैं, वो किस तरीके से लिखा जाना है, ध्यान से देखें इस चीज़ को, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। ये ऐसे हमने सिर्फ 250 वर्ड्स या 250 वर्ड्स में ही लिखा है, तो इसको एज it is भी आप उतार के एग्जाम में लिख सकते हैं। दोस्तों देखिए, निष्कर्ष भारत जैसे विशाल देश में जहां एक बड़ी जनसंख्या गरीबी रेखा से नीचे जीवन बिताने को मजबूर है, नकदी रहित अर्थव्यवस्था कैशलेस इकोनॉमी लागू करने में कठिनाई आना तो स्वाभाविक है, लेकिन इस दिशा में प्रयास शुरू करना ज़रूरी था। आज डिजिटल माध्यम से मौद्रिक लेन देन के प्रति लोगों के मानसिकता के में एक बड़ा परिवर्तन आया है। लोग जान गए हैं कि डिजिटल माध्यम भी सुरक्षित है, आसान, सुविधाजनक एवं पारदर्शी है और नकदी रहित भारत में काले धन या नकली मुद्रा की अब कोई गुंजाइश नहीं है। तो ये सारे हमने जो बेनिफिट्स थे उसको निष्कर्ष में लिख दिया है कि क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, लोग किस तरीके से, लोगों का मन भी कर रहा है कि कैशलेस वो ट्रांजैक्शंस करें और लोगों को अवेयर हो रहे हैं, जागरूक हो रहे हैं। जागरूक होना, लोग जागरूक नहीं थे अभी तक कैशलेस ट्रांजैक्शंस के लिए, नकदी रहित जो ट्रांजैक्शंस होते हैं उनके लिए जागरूक नहीं थे लोग, पर अब होते जा रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से ये छोटा सा निबंध था 250 वर्ड्स में जिसको हम लिख सकते हैं। तो प्रॉपर हमने सारे पॉइंट्स इंक्लूड करे। ये ऐसे था, मैं आज अभी भी आपसे बोल रहा हूँ कि दोस्तों हमको टॉपिक ध्यान रखना है। टॉपिक हमारा यहाँ निबंध का था Cashless India, नगदी रहित भारत। इसी टॉपिक पे इंग्लिश में भी वीडियो आएगा दोस्तों, तो जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो थोड़ा टेंशन ना लें, इसका वीडियो जल्दी आ जाएगा, कल तक हम इसको अपलोड कर देंगे। तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। तो दोस्तों मैं जहाँ तक उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा किस तरीके से हम सारे पॉइंट्स को रख सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you so much.